हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जर्मन नेवी चीफ ने रिज़ाइन कर दिया है। India में वो आए थे, उन्होंने Ukraine और रशिया को लेकर कुछ अपने ओपिनियन रखे और उसके बाद उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। ये पूरा इशू क्या है बेसिकली, इसको हम समझेंगे और ग्लोबल पर्सपेक्टिव में क्या इसके इम्पैक्ट पड़ सकते हैं पूरी दुनिया के रिलेशन को शिफ्ट करने में। और Ukraine टेंशन पूरी दुनिया में न्यूज़ में है, उस उन सब के बीच में इनके ये रिमार्क्स क्या हैं और इनका रेजिग्नेशन कितना इम्पैक्ट डालेगा ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर और India पर क्या उसका कोई इम्पैक्ट पड़ेगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर फोटोग्राफ में आप देखेंगे इंडियन नेवी चीफ और ये है जर्मन के नेवी चीफ, इन दोनों की ये फोटोग्राफ आपको नज़र आ रही है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं controversy क्रिएट हो गई है, इस controversy को थोड़ा समझते हैं। देखिए, जर्मन, Germany और डिप्लोमेटिक इंसिडेंट जो है Ukraine को लेकर इन्होंने अपना एक यहाँ के जो नेवी चीफ है इन्होंने स्टेटमेंट दिया और उसके बाद इनको रेजिग्नेशन देना पड़ा। इन्होंने दो चीज़ें बोली जो मेनली इसके ऊपर हम बात करेंगे। पहली बात, Ukraine कभी भी, सॉरी, Crimea जो है कभी भी Ukraine का हिस्सा नहीं होगा। 2014 के अंदर Crimea को यू-, अ, जो है रशिया ने अपने अंडर ले लिया था, एनेक्सेशन कर दिया था या अधिग्रहण कर लिया था। उसके बाद से ही Ukraine और रशिया के रिलेशन जो है ख़राब है। अभी भी आप देखेंगे 2021-22 में लगातार इनके रिलेशन ख़राब है। इनके अलावा इन्होंने बताया, इन्होंने तारीफ़ करी रशियन प्रेसिडेंट की कि रशियन प्रेसिडेंट जो है उनको Ukraine नहीं चाहिए, उनको चाहिए रिस्पेक्ट, उनको चाहिए इज्जत, हमको चाहिए फुल इज्जत वाली, वो इसमें आप बात, बात करेंगे। इसके अलावा यहाँ के जो डिफेंस मिनिस्टर उनको उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया और इनका रेजिग्नेशन देने का एक तरीका जो है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगा मुझे। इन्होंने, अ, सीधा बोला कि आप मुझे इमीडिएट इफेक्ट से अपनी ड्यूटी से रिलीव करिए, मुझे इस पोस्ट से रिलीव करिए, और इमीडिएटली इनके रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट भी किया गया क्योंकि बहुत ज़्यादा डैमेज क्रिएट हो सकता था Germany और Ukraine के रिलेशन को लेकर। Germany और रशिया के रिलेशन के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा, लेकिन इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने क्या बातें बोली, क्या इम्पैक्ट हुआ, उसके बारे में बात करेंगे। हालांकि इन्होंने बाद में माफ़ी मांगी कि भारत के अंदर जो मैंने कमेंट किए ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ये जर्मन फोर्सेस को, अ, डिमोरलाइज करना या खासकर जो फेडरल रिपब्लिक ऑफ Germany है उसको नुकसान पहुंचाने, उसकी पॉलिसी को इंडिकेट नहीं करता है। इन्होंने आखिर बोला क्या था वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देखेंगे एक इंटरेक्टिव सेशन हुआ था मनोहर पर्रिकर इन, अ, प्री, अ, कर institute of for defence studies and analysis के अंदर। तो यहाँ पर इन्होंने बोला था कि, अ, नेवी जो इनके नेवी चीफ है, इन्होंने बोला कि Ukraine जा चुका है, यानी, अ, you, sorry, Crimea एक तरीके से, अ, यू-, रशिया के अंडर है और Ukraine से वो चीज़ें जा चुकी तो वापस नहीं आएगी, यानी वो वापस कभी लौट कर नहीं आएगा। इसके बाद इन्होंने क्वेश्चन अपने एक तरीके से रेज किया कि क्या वास्तव में सही में रशिया जो Ukraine पर अटैक करने वाला है, और क्या वास्तव में रशिया को एक समाल छोटी सी एक स्ट्रिप पट्टी चाहिए, है ना, क्योंकि रशिया की बाउंड्री खुद की बहुत बड़ी है, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या Ukraine जैसे एक छोटी सी कंट्री को वो एनेक्सेशन करना चाहता है। इनका आंसर था नहीं, यानी खुद ही क्वेश्चन पूछा खुद ही आंसर किया। इसके बाद बताया कि नहीं ये एक नॉनसेंस है, ये कोई, अ, इनका प्लानिंग नहीं है। इसके अलावा, अ, इन्होंने बोला कि पुतिन जो है वो चाहते हैं कि भाई पहली बात तो यूरोपियन यूनियन पर प्रेशर बने ताकि ओपिनियन स्प्लिट हो जाए यूरोपियन यूनियन का, और इसके अलावा यहाँ पर ये इन्होंने बोला कि वास्तव में चाहते हैं कि फुली रिस्पेक्ट, है ना, यानी वो चाहते हैं इज्जत कि, अ, दुनिया उनकी रिस्पेक्ट करे, ये उनकी एक इम्पोर्टेंट बातें उन्होंने बोली। इसके अलावा यहाँ पर बोला गया, अ, कि वो हाई लेवल की रिस्पेक्ट चाहते हैं और गॉड उनको एक तरीके से रिस्पेक्ट जो है वो लो कॉस्ट पे किसी भी, अ, कीमत पर वो चाहते हैं। इनके अलावा इन्होंने, अ, ये भी बोला कि रशिया एक ओल्ड कंट्री है और रशिया एक इम्पॉर्टेंट कंट्री है, चाहे वो India हो Germany, दोनों के लिए, और रशिया की हमें ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है कि रशिया जो है चाइना के अगेंस्ट काम कर सकता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होगा नहीं। उसके पीछे दो वजह है, जर्मन, अ, चाइना और रशिया के रिलेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, और इवन अगर रशिया को चाइना और India में से कोई एक कंट्री चूज़ करनी पड़ेगी तो पहली प्रेफरेंस चाइना होगी। मैं आपको रिसेंट में एग्जांपल देता हूँ उसका। रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप हो, मालाबार एक्सरसाइज हो, India के अगेंस्ट भी स्टेटमेंट्स आई है इनडायरेक्टली जो वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर है, और रशिया की डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है चाइना के ऊपर। वो मैं आपको बताता हूँ क्यों। डिफेंस में रशिया बहुत स्ट्रॉन्ग पावर है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता है, बट इकोनॉमी, पैसा सबसे ज़्यादा ज़रूरत, जो ज़रूरी चीज़ है, बेसिक नीड है, और चाइनीज़ इकोनॉमी तो कोविड नाइन्टीन में भी पॉजिटिवली रिएक्ट कर रही है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि रशिया के ऊपर वेस्टर्न कंट्री ने इसी Crimea को लेकर ही 2014 में सैंक्शन लगा दिए थे। जब किसी कंट्री पर प्रतिबंधित लगेंगे, आर्थिक सैंक्शन लगेंगे, तो उसकी इकोनॉमी डैमेज होती है, उसकी अर्थव्यवस्था जो उसको नुकसान पहुंचती है। इसके अलावा इन्होंने बताया कि मैं रोमन कैथोलिक हूँ, मैं भगवान में बिलीव करता हूँ, क्रिश्चियनिटी में बिलीव करता हूँ। इसके अलावा क्रिश्चियनिटी जो है वो, अ, हालांकि पूरी जगह पूरी दुनिया में देखने को मिलती है। पुतिन हालांकि एथिस्ट है, यानी वो, अ, नास्तिक है, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि इतनी बड़ी कंट्री हमारी तरफ हो। इसके बाद जो है इंसिडेंट हुआ कि Ukraine के फॉरेन मिनिस्ट्री ने समन किया जर्मन एम्बेसडर जो वहाँ पर है, और ये बोला गया कि इस तरह की कमेंट जो है बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। Germany की जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस है उन्होंने भी अपने आप को डिस्टेंस किया कि इन्होंने जो बात बोली है नेवी चीफ ने, ये इनका पर्सनल ओपिनियन है, Germany का इससे कोई लेना देना है नहीं। इसके बाद।
यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से रेजिग्नेशन दिया। इन्होंने बोला कि मेरी गलती है, मिस्टेक है, और जो थिंक टैंक यानी India के अंदर जो इन्होंने बात बोली, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ये डिफेंस मिनिस्ट्री का या मेरी कंट्री यानी Germany का ओपिनियन नहीं है। इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर आप देखिए, Ukraine के फॉरेन मिनिस्टर ने सोशल मीडिया पर भी इश्यू को उठाया कि 2014 से Germany सपोर्ट करता रहा, हम ग्रेटफुल हैं, और रशिया और यूक्रेनियन जो है वो एक तरीके से उनके डिप्लोमेटिक एफर्ट रहे हैं, बट इस तरह की स्टेटमेंट जो है वो डिसअपॉइंट करने वाली है और कहीं ना कहीं रशिया का पक्ष मजबूत करेगी इस तरह की चीज़ें। इसके अलावा उन्होंने फर्दर ऐड किया कि जर्मन पार्टनर को इस तरह की जो अंडरमाइनिंग यूनिटी है उसको कहीं ना कहीं कम करना चाहिए और एंकरेज करना रशियन प्रेसिडेंट को कि वो नए अटैक, यानी इस तरह की चीज़ें कहीं ना कहीं रशियन प्रेसिडेंट को या रशिया को नए अटैक करने के लिए एंकरेज करती है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने ये भी बताया कि Germany ने के ऊपर एक एलिगेशन लगता है कि उन्होंने एस्टोनिया को ब्लॉक कर दिया कि वो जर्मन मेड जो वेपन होंगे वो Ukraine को नहीं भेज सकते, इस तरह के भी एलिगेशन वहाँ पर देखने को मिलते हैं। खैर, इन सब चीज़ों के बीच में Germany के नेवी चीफ का रेजिग्नेशन और उसके बाद क्या Germany और इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में Ukraine और नाटो ग्रुप के रिलेशन में स्ट्रॉन्ग होगा या इम्प्रूवमेंट होगा, ये कई सारे सवाल हैं जिसके आंसर हमें ढूंढने हैं और पूरी दुनिया इनके ढूंढ रहे हैं। Ukraine टेंशन एक तरीके से बोल सकते हैं कि Ukraine बॉर्डर पर जो फोर्स तैनात कर रखी है किसने, रशिया ने, उसी चीज़ को लेकर वेस्टर्न कंट्री, Ukraine और ख़ासकर अमेरिका और उनके अलायंस नाटो मेंबर ये मानते हैं कि रशिया का जो बिल्टअप है मिलिट्री अलायंस, मिलिट्री यहाँ पर खड़ी है, तो कहीं ना कहीं ये एक तरीके से फोर्सेस एनेक्स करने का प्लान कर रही है, यानी ये Ukraine को कहीं ना कहीं अपने अधिकार में लेगी और पॉसिबल है कि रशिया कभी भी इसका इन्वेजन कर सकता है, ठीक है, Ukraine के पार्ट को। तो इसी डर को लेकर, हालांकि रशिया ये बोलता है कि हमारा इन्वेजन करने का कोई प्लान नहीं, हम दो तीन चीज़ें चाहते हैं। पहली बात, जो नए मेंबर है नाटो के अंदर नहीं आने चाहिए और जो नाइनटीन नाइन्टी सेवन के बाद बने वो भी जो है इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करने चाहिए। इन चीज़ों का यूएस, रशिया और Ukraine का जियोपॉलिटिक्स में क्या इम्पैक्ट होगा, ये आने वाले समय की बातचीत होगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, हम यहीं पर विराम देंगे। धन्यवाद, जय हिंद।